पहलो आइट वेलकाम टू स्वेकेड़मी नीट दोसों अप में पहुंच गया थे सभॉष वर्टिबरेटा ने अगर आपने वो नहीं देख रखा आपको आई बटन पे भेल जाएगा वहां से जाकर तो देख सकते हैं तो इसमें से जो पहला ग्रूप था आपका वह एगनेथा ग्रूप था और दूसरा ग्रूप था आपका वह कौन सा था आपका गैन्थो इस्टोमेटा ग्रूप था आपका तो सब फाइलम वर्टीब्रेटा को आपको दू ग्रूप में डिवाइट किया गया एक आपका एगनेथा ग्रूप बना और दूसरा ग् गैनेत्थ और गैन्ता स्टूमर में डिवाईट किया गया इसमें चार मैन कर्रेक्टन था वह आपका जबड़े क fidges ऐखने trướcू Sam नारे के बाद है पयरेति手 इसमें आपके घरुटिय क्रेक्टिन और यहां पर यह सारी के सारी चीजे इनमें पाई जाती हैं तो यह इन चीजों को बिस बना करके सफ़ाइलम वर्टिब्रेटा को एगनैथा और गैंथो इस्टोमा में आपका डिवाइट किया गया तो इस वजए से जो आपके एगनैथा के जितने भी मेंबर होते हैं इनको हम लोग क्या कहते हैं जो लेस कहते हैं और इनमें जो प्रजेंट था तो इनमें आपका जो प्रजेंट है आपका अब उसके लिए जो भी आप्टर में यूज कर सकते हैं प्रजेंट जाओ जो को आगे चल करके आपकी 2 class में divide किया गया और वह class पकी aznar चाइंब, आपके ऑस्टा रमी भाउस काफी पुराने क्लास करते हैं तो इसमें जो इल लाइक के impandoflow, वो आपके सारे के सारे इसमें आते हैं आपने petromyzen, mixin इसका नाम सुना होगा, diagram भी आपका आ रहा है तो ये पूरे के पूरे क्या होते हैं कि ये इनका जैसे mouth है तो ये पूरा का पूरा इनका ये कि इस तरीके से structure होता है आपका और इनमें किसी भी तरीके का कोई fin like structure यानि ये होते तो आपके बिलकुल snack like structure है लेकिन इनमें क्या होता है कि ना तो jaw present होता है आपका ना ही आपके इनमें क्या होते हैं कि fin present होते है क्योंकि जितनी भी मशलियां होती है सबी मच्रियों में क्या होता है कि मूवमेंट के लिए का हाथ पयर हम लोगों की तरह तो होते हैं उन» क्या होते हैं कि फिंस पाए जाते हैं लेकिन इन में वो भी चीजह नहीं प्रेजेट थी यह इनका में गरेक्टर था और यह लेकिन इन में क्या है कि J हम Mouth अब वहीं पर जो गैंथो इस्टोमा था आपका तो गैंथो इस्टोमा को आपको डिवाइड किया गया दो सुपर क्लास में डिवाइड किया गया आपका जो आपका जै कि गैंथो इस्टोमा वो सारे के सारे अनिमल थे गैंथो इस्टोमा में वो सारे के सारे मेंबर आई या फिर animal है जिन में क्या था job project था अब ये जो थे इनको हम लोगों ने क्या किया कि दो super class में divide किया और वो जो दो super class थी आपकी तो वो पहली super class आपकी कौन सी थी Pisces थी और दूसरी super class आपकी कौन सी थी Tetra Poda थी Pisces तो जितनी भी तरह की मचलियां होती है वो सारी की सारी आपकी यहाँ पर रख दी गई है आपकी फीक है इसके बाद में जो भी आपड़ आप देखी इसके नाम से आपको पता चलै टेटर का मतलब 4 और पोड़ा का मतलब पैर यानि कि जिन में 4 पैर पाये जाए जारे हैं वो सारे के सारे आपके यहाँ पर रख दिये गए आपके ठीके तो यह चीज आपको यहाँ पर ध्यान देनी है कि गैंठो इस्टॉमा को 2 सूपर क्लास में डिवाट किया गए पहले आपके Pisces थी, दूसरी Tetra Pota थी आपकी, Pisces में आपकी तीन क्लास बनाई गई हैं आपकी, और इन तीन क्लास में कौन से थी आपकी, सबसे पहली Placodermy, Placodermy में Ancient Fishes आती हैं, ठीके, इसके बाद में आपके बनाई गई Condric Thies जितनी भी मचलियां जिन में Endo Scalaton Cartilage का बना होता है, Cartilage जैसे हमारे कान मुख्ये जो बाहरी कान की बनावट होती तिया Cartilage का ही बना होता है, तो वो आपके किसकी होती है, Condric Thies यानि जिन में Cartilage का बना हुआ Endo Scalaton था, वो सारी की सारी मचलियां कहां पर रखी गई, Condric Thies में रखे गई, सार के एक अच्छा एक्जाम पर है याद रखेगा, इसके बाद में जो तीसरी क्लास, सुपर क्लास, Pices में Divide की गए वो चार पैर पाए जाते हैं, तो इस तरीके के सारे के सारे मेंबर आपके यहाँ पर रख दिये गए, अब टेट्रा पोडा को आगे चल कर गया, आपको चार क्लास में Divide कर दिया गया, चार क्लास में सबसे पहली क्लास आपकी Amphibia, ऐसे एनिमा, जो जमीन और पानी दोनों ज पाए जाते हैं, ठीक है, ऐसा ज़रूरी नहीं कि Apes में पाए जाने वाले जितने भी मेंबर या एनिमाल वो सारे उड़ सकते हों, इसका सबसे में, जो इनको Divide किया गया था, वो Feathers के Base पे Divide किया गया था, ना कि उड़ने के Base पे Divide किया गया था, ठीक है, क्योंकि उड़ आपको एक चीज ध्यान देनी वाले बात यह है, कि यह जितने भी मेंबर हैं, आपके यह अंडे देते हैं, ठीक है, तो यह आपके क्या करते हैं, कि अंडे देते हैं, और यह आपके क्या करते हैं, कि बच्चे को जन्म देते हैं, तो यह चीज आपको यहाँ पर ध्यान दे चाहिए और थोड़ा सोसल डिस्टेंसिंग हो उसका ज़रूर पालन करना चाहिए तो आज की वीडियो में हम लोग सिर्फ इतना ही रखते हैं क्योंकि आज का वीडियो हमारा इस बेस इसको ही में नजर में रख करके बनाया गया है कि सब फाइलम वर्टीब्रेटर को कहां तक क्लासीफाई किया गया है और हमको आगे क्या क्या पढ़ना है तो इन सारी के सारी चीजों के पूरा का पूरा था जो हमारा अगला वीडियो आने वाला है तो अगला वीडियो हमारा आएगा एगनैथा का आएगा अगला वीडियो आपका हमारा एगनैथा का आएगा एगन तो अभी हमारे एक सीरीज आफ वीडियो क्लासिफिकेशन की फाइलम काड़ेटा या सब फाइलम वर्टीब्रेटा की आने वाली है तो ये इसके इन सभी के लिए अपडेट्स के लिए आपको हमारा जितना भी सोसल मीडिया हैंडेल है जिनका लिंक आपको डिक सिरिप्सन मे दे दिया गया है तो आप जाकर के वहां से हमारे पेज को हमारे चैनल को like और subscribe जरूर कर लीजे और हां YouTube में हमारे चैनल को subscribe करने काए बेल आइकन जरूरा प्रेस कीज़ेगा जिसकी वेचे से हमारे हरे एक वीडियो का notification आप सभी तक आता रहे